Hello everyone and welcome back to my channel. तो इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एक NRI हैं और आपकी कुछ इनकम इंडिया में होती है, मान लिया आपकी इनकम सैलरी से होती है या आपकी कुछ इनकम House Property से होती है, मान लिया आपने अपना फ्लैट रेंट पे दे रखा है या आपने अपना होम रेंट पे दे रखा है, मान लिया आपने कुछ शेयर्स ले रखे हैं और उससे आपका कुछ गेन हुआ है सेल करने से, आपको कुछ इंटरेस्ट मिल रहा है किसी अकाउंट में, या तो मान लिया आपने एफडी कर रखी है या किसी अदर वे से आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, तो वो सारी चीजें हम इस ट्यूटोरियल में देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। आप इनकम टैक्स की प्लेलिस्ट को भी रिफर कर सकते हैं, इसमें मैंने काफी सारे वीडियोस बना रखे हैं, जैसे डेट म्यूचुअल फंड पे, लॉन्ग टर्म Capital Gain पे, शॉर्ट टर्म Capital Gain पे, ये सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी पब्लिश कर रखे हैं, तो आप उनको रिफर कर सकते हैं और देख सकते हैं। देखिए, ITR 2 form भरने से पहले आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि वाकई में आप NRI हैं कि NRI नहीं है। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्ड में वीडियो बना रखा है, उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप उसको रिफर कर लीजिएगा। तो देखिए, इसका एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। मान लिया एक ईयर में 365 डेज होते हैं, 365 डेज को आप 2 से डिवाइड कीजिए तो 182.5 आएगा। तो आपको याद रखने के लिए अगर आप इंडिया के बाहर एम्प्लॉयमेंट के लिए जा रहे हैं तो आप 182 या उससे ज्यादा दिन अगर इंडिया में रहते हैं तो आप होंगे रेजिडेंट, और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप NRI की कैटेगरी में आ जाते हैं। ये जो भी बातें होती हैं ये एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर की ही बातें होती हैं, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना जरूरी है। आप मेरा वीडियो रिफर कर सकते हैं, उसमें मैंने काफी डिटेल्ड में समझाया हुआ है कि क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, कितने डेज आपको स्पेंड करने पड़ते हैं, तो वो सारी चीजें आप देख सकते हैं। चलिए, तो ITR 2 form को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको यहाँ पे इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे जो डाउनलोड है यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको सारे फॉर्म मिल जाएंगे। यहाँ पे ITR 1 2 3 4 ये सारे फॉर्म है। आपको यहाँ से ITR 2 form download कर लेना है, या तो आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल डाउनलोड कर लीजिए या इसकी जावा यूटिलिटी है, आप इसको भी डाउनलोड करके कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में दिखाऊंगा। देखिए, ITR 2 form में ये खास बात है कि आप इसको इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन नहीं फिल कर सकते हैं, आपको इसमें यहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा और फिर आपको एक्सएमएल जनरेट करनी पड़ेगी और फिर वो एक्सएमएल आप इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जाके अपलोड कर सकते हैं। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है और अब चलिए मैं उसको ओपन करके देखता हूँ और फिर मैं आपको इसमें ये सारे सिनारियो समझाने की कोशिश करता हूँ। मैंने ITR 2 form पे एक ओवरव्यू वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, तो आप उसको भी रिफर कर सकते हैं। ये स्पेसिफिकली मैं NRI के लिए दिखा रहा हूँ, जो भी चीजें होंगी मैं NRI के स्पेसिफिक आपको बताऊंगा। तो जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये ऐसा कुछ ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे लिखा होगा this utility is for assessment year 2020-21। आप इसको ओके कर दीजिएगा। देखिए, इसमें काफी सारे सेक्शंस हैं, तो आपको इससे घबराना नहीं है, इसमें काफी सारे सेक्शंस ऐसे हो सकते हैं जो कि आपके यूज के नहीं है। मान लिया आपकी कोई भी इनकम इंडिया में सैलरी से नहीं होती है तो आपको ये सैलरी वाला नहीं भरना है। ऐसे मान लिया कि आपका कोई हाउस नहीं है या आपकी इनकम कोई House Property से नहीं हो रही तो आपको ये वाला नहीं फिलअप करना पड़ेगा। तो आपको ये घबराना नहीं है, जो भी आपके मतलब के हो, जो भी आपके रिलेवेंट हो, वही आपको फिल करना है। अगर कोई भी सेक्शन आपके रिलेवेंट के नहीं है तो आप यहाँ पे नो कर सकते हैं और जैसे आप नो करके यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो वो सेक्शन डिसेबल हो जाएगा और अगर आप देखोगे तो यहाँ से टैब से भी हट जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको general section, salary section, house property, capital gain, अगर आपने कुछ equity share ले रखे हैं एज ए Non-Resident और उनको आपने सेल किया है, उनसे आपका कुछ Capital Gain हुआ है तो उसको भी मैं आपको इस फॉर्म में दिखाऊंगा। इसके अलावा आपकी अगर कोई इनकम हो रही हो अदर सोर्सेज से, आपने कुछ अगर सेविंग्स कर रखी है तो वो सारी चीजें हम इसमें देखेंगे। तो चलिए रिलेवेंट टैब पे चलते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे आपको फिलअप करना है। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं पार्ट ए जनरल पे। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे डालनी पड़ेंगी, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका पैन नंबर, यहाँ पे आपका एड्रेस डालना होगा। अब देखिए काफी लोगों की क्वेरीज आती हैं कि यहाँ पे आप कौन सा एड्रेस डालें, तो यहाँ पे आपको वो एड्रेस डालना है जिसपे कि आप रीचेबल हो। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये सारी एरिया लोकेलिटी भरने के बाद यहाँ पे आप कंट्री भी देख सकते हैं, तो इसमें बाकी सारी भी कंट्रीज दी हैं, सिर्फ इंडिया ही नहीं है। तो आप अपना कोई भी एड्रेस जहाँ पे आपसे कम्युनिकेट किया जा सके वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर ये सारा कुछ डाल देंगे, आधार नंबर यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे ये पड़ेगा फाइल्ड अंडर सेक्शन। तो अगर आप ड्यू डेट के अंदर बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप 139(1 ऑन और बिफोर ड्यू डेट भरना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर मेरा ये वीडियो आप बाद में देख रहे हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग ये सेलेक्ट कीजिएगा। चलिए इसके बाद ये देखिए, तो यहाँ पे आपको ये कंडीशन मिलेगी, are you filing return of income under seventh proviso to section 139(1। ठीक है, तो ये तीन चीजें हैं। अगर आप इनमें से कोई भी तीन चीजें सेटिस्फाई करते हैं तो आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा और फिर रिलेवेंट चीज आपको भरनी पड़ेगी। तो ये देख लीजिए तीन चीजें क्या हैं। तो आपने अगर 1 करोड़ या उससे ज्यादा अपने करंट अकाउंट में डिपॉजिट किया है फाइनेंशियल ईयर में तो आपको यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। उसके बाद क्या है, अगर आपने कहीं फॉरेन ट्रेवल पे 2 लाख या उससे ज्यादा खर्चा किया, या तो अपने पे या किसी दूसरे पे भी। और तीसरा क्या है, यहाँ पे अगर आपने 1 लाख से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी पे खर्चा किया है तो भी आपको ये डिटेल्स भरनी पड़ेंगी। अगर आपके केस में ये कोई भी एप्लीकेबल नहीं होता है तो यहाँ पे आप नो कर देंगे। अगर रिवाइज सेलेक्ट करेंगे तो ये चीजें आपको फिलअप करनी पड़ेंगी। मैं अभी यहाँ पे 139(1 ऑन और बिफोर ड्यू डेट ही सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो मुझे ये चीजें अभी फिलअप नहीं करनी है। अब देखिए आप ये भर देंगे, are you govern by Portuguese civil code, तो अगर आपके केस में एप्लीकेबल होता है तो इसको आप यस कर देंगे, अदरवाइज इसको नो रहने देंगे। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज है, आपको रेजिडेंशियल स्टेटस इन इंडिया भरना है, तो यहाँ पे आपको सारी चीजें मिलेंगी और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है NRI Non-Resident। उसके बाद आपको ये भी सिलेक्ट करना पड़ेगा कि you are a non resident during the previous year. ठीक है, तो आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे ज्यूरिसडिक्शन ऑफ रेजिडेंस भरना पड़ेगा। तो मान लिया मैं अभी लंदन में रहता हूँ तो मुझे यहाँ पे 44 यूनाइटेड किंगडम of Great Britain and Northern Ireland ये भरना पड़ेगा और यहाँ पे आपका टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर भरना होगा। तो जो लोग यूके में रहते हैं उनको पता है यहाँ पे एनआई नंबर भरा जा सकता है। अगर आप यूएस में रहते हैं तो आप अकॉर्डिंगली जो भी आपका वहाँ पे टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर हो, जिससे भी आप टैक्स पे करते हो, वो यहाँ पे आप रेफरेंस के लिए डाल सकते हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पे आएंगे, in case you are a citizen of India और a person of Indian origin POI, तो आपको यहाँ पे ये डिटेल्स डालनी पड़ेंगी। अगर आप नहीं हैं तो यहाँ पे आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद ये फील्ड देखिए, whether this return is being filled by representative. अगर आपका ये रिटर्न कोई रिप्रेजेंटेटिव भर रहा है तो आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये सारी डिटेल्स डालनी पड़ेगी, नेम, कैपेसिटी क्या है। तो मान लिया मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप यहाँ पे यस करते हैं तो ये सारी डिटेल्स एक्टिव हो जाएंगी। फिर आपको ये सारी चीजें भरनी पड़ेंगी, कैपेसिटी भरना पड़ेगा कि मैनेजर है, गार्जियन है या अदर्स है। अगर आप खुद फिलअप कर रहे हैं तो आप यहाँ पे नो कर दीजिए। जैसे ही नो करेंगे ये सारी ग्रेड आउट हो जाएंगी। उसके बाद अगर आप किसी कंपनी में डायरेक्टर हैं तो आपको ये फिलअप करना पड़ेगा। अगर आप नहीं है तो यहाँ पे नो फिलअप कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर आपने कोई अनलिस्टेड शेयर ले रखे हैं तो आपको डिटेल्स डालनी पड़ेगी। अगर आपके केस में कोई अनलिस्टेड शेयर नहीं है तो आप इसको नो कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल्स आपके पार्ट ए जनरल में आएंगी। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि कुछ डिटेल्स आपने जो पहले से फॉर्म फिलअप कर रखे हैं उनसे अगर आपको लेनी है तो आप प्रीफिल्ड एक्सएमएल यूटिलिटी का यूज कर सकते हैं। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, आप उसको रिफर कर सकते हैं और आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो उससे आपको फायदा ये होगा कि आपको काफी सारी चीजें जो हैं वो आपको फिलअप नहीं करनी पड़ेंगी। चलिए अब दूसरे सेक्शन पे आते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पे सैलरी सेक्शन। देखिए, मान लिया आप कहीं ऑन साइट जाते हैं और आपने कुछ दिन इंडिया में भी काम किया है तो आपकी इंडियन एम्प्लॉयर जो होगा वहां से आपको कुछ सैलरी मिलेगी। तो अगर ऐसा कुछ सिनारियो है तो आप यहाँ पे डिटेल्स डाल सकते हैं। मान लिया आपने किसी कंपनी के साथ एक फाइनेंशियल ईयर में तीन महीने तक काम किया, तीन महीने की आपकी कुछ सैलरी होगी तो वो सैलरी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे सिर्फ एक डमी डिटेल डाल रखी है। आपके केस में जो भी आपको बेसिक सैलरी मिले वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इसके बाद अगर आपका अलाउंस वगैरह मिलता है या हाउस रेंट अलाउंस मिलता है वो सारी चीजें आप यहाँ पे अपने फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब आते हैं House Property के ऊपर। आपने मान लिया कोई फ्लैट या आपने कोई हाउस ले रखा है इंडिया में और उससे आपको कुछ रेंट मिलता है तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। आपको यहाँ पे फिलअप करते समय ये चीजें ध्यान में रखनी है कि आपको ये सारी डिटेल्स पहले फिल करनी है। अगर आप जंप करके सीधे यहाँ पे आ जाएंगे तो आपको ये फिल नहीं करने देगा। जब आप यहाँ पे फिल करेंगे तो आपका सबसे पहले यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। मान लिया आपने एक फ्लैट लिया और आपकी वाइफ उसकी फिफ्टी परसेंट ओनर है तो आप यहाँ पे फिफ्टी भर देंगे। देखिए ये एडजस्ट हो जाएगा। मान लिया जो को ओनर है उसका शेयर है थर्टी तो आप यहाँ पे जैसे डिटेल्स भरेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे वो एडजस्ट हो जाएगा। तो अभी के लिए मैं मान के चलता हूँ कि ये 50-50 पे है। उसके बाद मान लिया आपने House Property को रेंट पे दे रखा है तो यहाँ पे आप let out का ऑप्शन फिलअप कर देंगे। और फिर यहाँ पे देखिए ग्रॉस रेंट रिसीव्ड, आपको जितना भी रेंट मिलता है एक फाइनेंशियल ईयर में वो आप टोटल यहाँ पे डाल देंगे। मान लिया आपको दस हजार रुपए पर मंथ रेंट मिल रहा है तो टोटल आपका ईयरली वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो गया। तो मैंने यहाँ पे एक लाख बीस हजार रुपए डाल दिया। अब देखिए क्योंकि ये प्रॉपर्टी आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ओन करते हैं तो ये आपका सिक्सटी थाउजेंड आपके लिए होगा। अगर मैं इसको कर देता हूँ थर्टी तो अब आपके हिस्से में 70% के अकॉर्डिंग ये देखिए 84,000 आ गया। तो ये जो चीज है ये वेरी करेगी कि आप कितना परसेंटेज ओन करते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से 50 कर देता हूँ। अच्छा, आपको यहाँ पे 30% मिल जाएगा तो आपका 60,000 अगर टोटल इनकम हुई है तो आपका 30% 18,000, 18,000 यहाँ से आपको माइनस हो जाएगा तो आपकी total income from house property आ जाएगी 42,000। आपके केस में जैसा भी आपका शेयर होगा, जैसा भी आपका रेंट रिसीव होगा, उसके अकॉर्डिंग ये आपकी कैलकुलेशन आ जाएगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आते हैं सीजी पार्ट पे। तो ये जो पार्ट है Capital Gain का, मैं आपको ये स्पेसिफिकली पार्ट आपको समझाना चाहता हूँ इस वीडियो में। देखिए इससे पहले मैंने Schedule 112A का वीडियो बनाया था तो मुझे काफी क्वेरीज आई थी NRI की भी, मुझे काफी सारे मेल्स भी आए कि अगर वो NRI हैं तो उन्हें कौन सा टैब भरना है। तो देखिए अगर आप होम पे जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए Schedule 112A और ये Schedule 115AD तो यहाँ पे दिए हुए हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो लिखा हुआ है for non residents from sale of equity share in a company और unit of a equity oriented fund और unit of a business trust on which STT is paid under section 112A। और देखिए सेम चीज यहाँ पे लिखी हुई है लेकिन इसमें नॉन रेजिडेंट नहीं लिखा है। इसका मतलब ये है कि Schedule 112A जो है वो रेजिडेंट के लिए है और उसी के इक्विवेलेंट Schedule 115AD है। मतलब अगर आप नॉन रेजिडेंट हैं तो आपको ये वाला नहीं भरना है, आपको Schedule 115AD भरना है। तो ये एक खास चीज है जो आपको ध्यान में रखनी है। आप मेरा Schedule 112A का वीडियो जरूर रिफर कीजिएगा क्योंकि उसमें काफी सारी जो मैंने कॉन्सेप्ट डिस्कस किए हैं, सारे सेक्शंस डिस्कस किए हैं, वो सारे एक ही जैसे होने वाले हैं। सिर्फ यहाँ पे कुछ चीजें जो कि नॉन रेजिडेंट के लिए अप्लीकेबल नहीं होती हैं उसकी कैलकुलेशन आपकी इसके अकॉर्डिंग होगी। तो मेरा ये आपसे रिकमेंडेशन है कि मेरा वो वीडियो जरूर देखिएगा और उससे आपको काफी सारी चीजें पता चलेंगी। अब मैंने इसको यहाँ पे 112A को ऑलरेडी हटा रखा है क्योंकि ये मुझे फिलअप नहीं करना है। चलिए तो सबसे पहले मैं आपको Schedule 115AD दिखा देता हूँ और उसके बाद हम आएंगे सीजी पे। तो इसको आप ओपन कीजिएगा। देखिए ये मैंने सेम एग्जाम्पल ले रखा है जो कि मैंने Schedule 112A के वीडियो में बताया था। तो देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है फॉर नॉन रेजिडेंट्स। आप सबसे पहले यहाँ पे ISIN code fill up कर देंगे। जैसे आप ये फिलअप करेंगे आपकी ये डिटेल्स पॉपुलेट हो जाएंगी। अगर आपको ये जानना है कि आपको ये सारी डिटेल्स कैसे फिलअप करते हैं तो आप Schedule 112A का वीडियो रिफर कीजिए। सेम चीजें हैं जैसे हमने वहां पे भरा था वैसे ही हमें यहाँ पे भरना है, कोई इसमें डिफरेंस नहीं है। तो मान लिया मैंने इस कंपनी के 100 शेयर्स लिए, सेल प्राइस मैंने कर दिया 3000, यहाँ पे हमने कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मतलब जब हमने इस शेयर को खरीदा था वो यहाँ पे हमने डाल दी। उसके बाद यहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू, ये मैंने वीडियो में काफी अच्छे से समझाया है कि कैसे आप देखते हैं, तो मैंने ये सारी डिटेल्स यहाँ पे फिलअप कर दी। आपको अगर अच्छे से समझना है तो आप वीडियो रिफर कर सकते हैं, मैं अभी इसमें वो चीजें रिपीट नहीं करने जा रहा हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी मैं समझा चुका हूँ। चलिए, तो ये सारी डिटेल्स जब आप फिलअप कर देंगे तो यहाँ पे आपका टोटल एलटीसीजी आ जाएगा। अब देखिए काफी सारे मुझे क्वेश्चंस ये आते हैं कि क्या वो शॉर्ट टर्म Capital Gain भी यहाँ पे भर सकते हैं, तो उसका आंसर नो है। ये चीज जो है Schedule 115AD ये आपका बेस्ड है इनकम टैक्स के सेक्शन 112A के अकॉर्डिंग। तो ये जो सेक्शन 112A है ये सिर्फ आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain पे ही है, और वो भी लॉन्ग टर्म Capital Gain अगर आपका होता है इन तीन चीजों से तो ही आप इसको भर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain, मान लिया आपने डेट म्यूचुअल फंड खरीद रखे हैं और वहां से आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain होता है तो आप इसको नहीं फिलअप कर सकते। तो ये आपको एक चीज ध्यान में रखनी है। चलिए, तो आप यहाँ पे टोटल देख लेंगे जितना भी आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain आया। अब अगर आप सीजी टैब में जाएंगे तो यहाँ पे आपको सेवन सेक्शन होगा लॉन्ग टर्म Capital Gain में, जहां पे ये लिखा होगा कि for non residents from the sale of equity share in a company और unit of a equity oriented fund और unit of a business trust, ठीक है, on which STT is paid under section 112A। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो भी आपने वहां पे फिलअप किया था और जो भी वहां पे कैलकुलेट होके आया था वो यहाँ पे आपको 7A में दिखा देगा। तो यहाँ पे वो डिटेल्स आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सीजी सेक्शन में जब आपको ये डिटेल्स दिखने लगेगी, अगर आप नीचे यहाँ पे आएंगे, जितना भी आपको लॉन्ग टर्म Capital Gain या शॉर्ट टर्म Capital Gain जिस भी सेक्शन के अकॉर्डिंग आएगा आपको इस टेबल में दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लॉन्ग टर्म Capital Gain हुआ है तो इस केस में हमारा 10% के हिसाब से लगेगा। तो देखिए यहाँ पे ये उठ के आ गया और आपको जिस भी क्वार्टर में लॉन्ग टर्म Capital Gain total हुआ है वो आपको यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। तो ये आपको चीजें ध्यान में रखनी है। अगर आप नहीं फिल करेंगे और अगर आप एक्सएमएल को जनरेट करने जाएंगे तो भी आपको ये वार्निंग या एरर मैसेज आपको दे देगा कि आपकी फील्ड्स जो हैं ये मैच नहीं हो पा रही हैं। तो I hope अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर आपने इस टाइप के कोई म्यूचुअल फंड्स खरीद रखे हैं तो आपको Schedule 112A नहीं भरना है, उसकी बजाय आपको Schedule 115AD भरना है। चलिए अब इसको हम थोड़ा स्टार्टिंग से देख लेते हैं। यहाँ पे और भी सारी चीजें हैं। मान लिया आपका कुछ शॉर्ट टर्म Capital Gain हुआ है तो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने मान लिया कुछ प्रॉपर्टी सेल की है या कोई बिल्डिंग सेल की है तो यहाँ पे आप डिटेल्स भर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपका कुछ शॉर्ट टर्म Capital Gain अगर आपका कुछ शेयर से हुआ है तो वो सारी डिटेल्स भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मैंने शॉर्ट टर्म Capital Gain पे और डेट म्यूचुअल फंड पे ऑलरेडी कुछ वीडियोस बना रखे हैं तो आप उनको रिफर कर सकते हैं। तो I hope अब आप ये डिटेल सारी फिलअप कर लेंगे। अगर आपको कोई भी क्वेरीज किसी भी सेक्शंस के बारे में है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। अब आते हैं ओएस सेक्शन में, तो यहाँ पे देखिए आपको क्या भरना है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। अब देखिए मान लिया आपका कुछ इंटरेस्ट आता है सेविंग बैंक में। मान लिया आपने कुछ एफडीज करा रखी हैं, वहाँ से आपको कुछ मिल रहा है तो यहाँ पे आप सारी डिटेल्स भर देंगे। मान लिया आपको कुछ इनकम टैक्स refund से मिल रहा है तो वो सारी डिटेल्स भर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के तौर पे एक अमाउंट डाल रखा है। चलिए अब आ जाते हैं सिक्स ए पे। यहाँ पे आपके जितने भी डिडक्शन होंगे आप वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। मान लिया आपने कुछ सेविंग्स कर रखी है, मान लिया आपने LIC ले रखी है या आप PPF में आपने कुछ इन्वेस्ट किया है और वो आप सारे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे अपने डाल सकते हैं। तो मान लिया मैंने एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे टेन थाउजेंड डाल रखा है आपको दिखाने के लिए। चलिए अब मैं आपको थोड़ा इसमें टैक्सेशन का समझाता हूँ कि अगर आपने शेयर को सेल किया, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं S P I S I tab में देखिए यहाँ आपको मेन डिफरेंस मिल जाएगा। अगर आप schedule one one two A fill up करते हैं तो आपको यहाँ पे डिटेल मिलेंगी फिलअप हुई, और अगर आप यहाँ पे one one five A D भरते हैं तो आपको ये देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको ये सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई मिल जाएंगी। अभी मैं आपको इसकी कैलकुलेशन बताता हूँ कि ये कैसे कैलकुलेट हुआ है। उससे पहले हम यहाँ पे TDS देख लेते हैं। तो अगर आपका कुछ TDS डिडक्ट हुआ है और अगर आपको refund लेना है तो वो सारी डिटेल्स आप यहाँ पे फिलअप कर देंगे। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको जो भी refund लेना हो आप यहाँ पे डिटेल्स फिलअप कीजिएगा। तो क्लेम्ड इन ओन हैंड्स ये आपको फिलअप करनी है और उसके अलावा बाकी सारी डिटेल्स आपको डालनी है कि किसके अगेंस्ट आपको ये TDS काटा गया है। अगर आप यहाँ पे part TB TI TTI में जाएंगे तो यहाँ पे आपको टोटल कैलकुलेशन मिल जाएगी। चलिए तो थोड़ा मैं आपको कैलकुलेशंस के बारे में समझा देता हूँ कि इसमें one one two A section NRI पे कैसे एप्लीकेबल होता है। तो देखिए यहाँ पे जो हमने वहां पे टोटल इनकम फिलअप की है वो मैंने यहाँ पे डाल दी, आपकी हेड सैलरी की इनकम, अदर सोर्सेज की इनकम और ये आपकी House Property की जितनी भी इनकम हमें मिल रही थी, और यहाँ पे मैंने डिडक्शन डाल दिया है। तो देखिए इसमें ये खास बात होती है कि जब आप NRI होते हैं तो आपको अनएग्जॉस्टेड एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट नहीं मिलता है। तो अगर आपको ये समझना है कि अनएग्जॉस्टेड एग्जम्पशन लिमिट क्या होती है तो आप मेरा Schedule 112A का वीडियो रिफर कर सकते हैं। देखिए इसमें होता कुछ नहीं है, जितना भी आपकी स्लैब लिमिट होती है उस स्लैब लिमिट के अकॉर्डिंग आपकी टोटल अनएग्जॉस्टेड लिमिट निकाली जाती है और फिर उसको जो भी आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain होता है उससे माइनस करके फिर टैक्स देखा जाता है। अब अगर आप NRI हैं तो आपको ये बेनिफिट नहीं दिया जाता है क्योंकि उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि ये चीज जो है वो सिर्फ रेजिडेंट के ऊपर ही एप्लीकेबल होगी। तो देखिए इस केस में हमारा total long term Capital Gain कितना आ रहा था, one five double eight double zero. अब देखिए यहाँ पे आपको वन लाख का जो बेनिफिट है वो आपको दिया जाएगा, तो वो दोनों पे एप्लीकेबल होगा, चाहे आप रेजिडेंट हो या आप Non-Resident हो। मतलब आपकी एक लाख से ऊपर जितना भी आपको Capital Gain होगा सिर्फ आपको उस पर टैक्स देना पड़ेगा टेन परसेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे हमारा टोटल Capital Gain था one five double eight double zero, इसमें से एक लाख माइनस हो गए तो टोटल टैक्सेबल इनकम कितनी आ गई five double eight double zero, और उस पर आपको टेन परसेंट के हिसाब से देना पड़ेगा टैक्स और फिर उसमें सेस जुड़ जाएगा फोर परसेंट के हिसाब से। तो ये जो टोटल टैक्स होगा ये आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain पे होगा। उसके बाद आपकी जितनी भी इनकम हुई है उसका टैक्स नॉर्मल रेट के हिसाब से होगा। तो चलिए अब मैं आपको ITR 2 form में दिखाता हूँ कि जो ये कैलकुलेशन है वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे ये देखिए आप देख सकते हैं एक लाख रुपए आपकी सैलरी से आ गए। यहाँ पे इनकम फ्रॉम House Property हमारा फोर्टी टू थाउजेंड आ गया और यहाँ पे देखिए long term chargeable at the rate ten percent ये आपका आ गया one five double eight double zero. और अगर आप देखिए यहाँ पे S P I S I में जाएंगे तो ये आपको कैलकुलेशन करके यहाँ पे दिखाई देगा। तो यहाँ पे फाइव डबल एट जीरो आपका टोटल टैक्स हो गया सेक्शन वन वन टू ए के अकॉर्डिंग। तो हम यहाँ पे आते हैं और इस पे अगर आप नीचे देखेंगे तो ये सारी कैलकुलेशन आपको दिखा देगा और ये देखिए टैक्स एट स्पेशल रेट वो आपका यहाँ पे उठ के आ जाएगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो ये आपका देखिए ये इसने सेस लगा दिया फोर परसेंट के हिसाब से और जो हमने देखा था टोटल टैक्स ये सिक्स डबल वन फाइव आ गया। इस केस में हमें कुछ refund मिलना था तो जितना हमें refund मिलना था उसमें से ये माइनस हो जाएगा तो हमारा ये टोटल refund आ जाएगा। अब यहाँ पे आप बैंक अकाउंट फिलअप कर देंगे और जिसमें भी आपको refund चाहिए हो वो आप टिक कर देंगे। अगर आपके केस में कुछ टैक्स पे करना होगा तो यहाँ पे टैक्स पेबल आ जाएगा, यहाँ पे एक बटन आ जाएगी। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं कुछ क्वांटिटी इंक्रीज कर देता हूँ। मान लिया मैं ये कर देता हूँ। देखिए अब मैं आपको एक चीज करके दिखाता हूँ। अगर आप यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे जो मैं आपको बता रहा था कि जितना आपको टोटल गेन हुआ है वो आपको वहां पे फिलअप भी करना पड़ेगा। तो अगर मैं करूंगा यहाँ पे कैलकुलेट टैक्स, अब यहाँ पे मुझे ये मैसेज दे देगा। ये देखिए यहाँ पे इसने दिखा दिया कि please ensure that the total of the values in the table F five in schedule C G of L T C G ten percent is equal to item three. तो यहाँ पे देखिए one five double eight triple zero है। अब यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, तो अगर आप नीचे आए तो यहाँ पे ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप करनी पड़ेंगी। ये मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया। तो चलिए अब मैं यहाँ पे फिर से वापस आता हूँ और अब मैं यहाँ पे फिर से कैलकुलेट टैक्स करते हैं। तो जितने बार भी आप चेंजेस कीजिए आपको यहाँ पे कैलकुलेट टैक्स पे क्लिक करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप क्लिक नहीं करते हैं तो काफी हाई चांसेस हैं कि आपका सही से कैलकुलेट ना हो। तो इसको हम ओके कर देते हैं। देखिए कोई एरर यहाँ पे नहीं आई। अब अगर देखिए आप यहाँ पे नीचे आएंगे, जो मैं आपको बता रहा था, ये हमारा टोटल टैक्स वगैरह आ गया और यहाँ पे देखिए ई पे टैक्स का आ गया। तो अगर आपको कुछ अमाउंट पे करना होगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपको एक वेबसाइट ओपन करके दे देगा, वहां पे आप टैक्स पे कर सकते हैं और फिर आपको वहां से चालान नंबर मिलेगा। अब आपको क्या करना है, आपको इस टैब में आना है, IT tab में, और यहाँ पे आपको फिलअप करना पड़ेगा BSR code, date of deposit जब भी आपने उसको फिल किया, सीरियल नंबर ऑफ चालान और कितना अमाउंट आपने किया, तो वो यहाँ पे आपको फिलअप करना है। तो फिलअप करने के बाद आप यहाँ पे फिर से आइएगा और यहाँ पे आप जनरेट एक्सएमएल कर दीजिएगा। ठीक है, अगर आप यहाँ पे अभी जनरेट एक्सएमएल करेंगे तो आप ऐसे यहाँ पे ओके कर दीजिएगा तो आपकी एक्सएमएल जनरेट हो जाएगी। इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है कि आपको कैसे एक्सएमएल जनरेट करनी है और आपको कैसे इनकम टैक्स की वेबसाइट पे अपलोड करना है, तो आप मेरा वो वीडियो रिफर कर सकते हैं। तो I hope अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि अगर आप NRI हैं और आपकी इनकम इन सारे सोर्सेज से हो रही है, आपको कुछ Capital Gain मिल रहा है या आपकी House Property से कोई इनकम हो रही है या आपको कुछ इनकम अदर सोर्सेज से हो रही है, आपने कुछ सेविंग्स कर रखी है और आपको अगर इनकम टैक्स आपको फाइल करना है तो वो आपको कैसे करना है। अगर आपको कुछ लॉन्ग टर्म Capital Gain हो रहा है उन तीन कैटेगरी से तो आपको 112A नहीं भरना है। अगर आप NRI हैं तो आपको Schedule 115AD ही फिलअप करना है। चलिए एक और फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है कि अगर आपका टोटल Capital Gain जो कि इन तीन कैटेगरी से आता है और अगर वो एक लाख से कम है तो क्या आपको कोई टैक्स पे करना पड़ेगा? तो इसका आंसर नो है। अगर आपका कोई भी लॉन्ग टर्म Capital Gain जो कि तीन कैटेगरी से जो कि कवर होती हैं सेक्शन 112A में, तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है उस केस में आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। मैं आपको ये एक एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे दिखा रहा हूँ जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा। तो चलिए अब हम एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पे हमारा लॉन्ग टर्म Capital Gain एक लाख रुपए से कम होता है। तो चलिए मैंने ये ITR 2 form open कर लिया है जिसमें कि मैं आपको शो करने वाला हूँ अगर आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain एक लाख रुपए से कम आता है और अगर आप NRI हैं तो आपको उस पर कोई टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। तो ये मैंने सेम चीज ली है जो हमने वहां पे सारी डिटेल्स डाली थी, इसको मैं अभी रिपीट नहीं कर रहा हूँ। सैलरी मैंने यहाँ पे डाल रखी है सेम एक लाख हमारा यहाँ से आया, House Property भी मैंने सेम डाल रखा है तो यहाँ पे फोर्टी टू थाउजेंड हमारा मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे जो Schedule 115AD में पड़ा है ये हमारा टोटल कैलकुलेट होके कितना आ रहा है five double eight double zero, तो ये आपका एक लाख से कम है तो इस पे आपको कोई टैक्स नहीं पड़ेगा। अगर आप देखिए यहाँ पे S P I S I में जाएंगे तो यहाँ पे ये जीरो दिखा रहा है, मतलब अगर आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain इन तीन कैटेगरी से आता है, कौन सी तीन कैटेगरी? पहली कैटेगरी ये है from sale of equity share in a company या unit of equity oriented fund या unit of a business test. तो अगर आपका कोई भी long term Capital Gain section 112A में कवर होके आता है उस पर एक लाख तक आपको कोई टैक्स नहीं देना है। अगर आप यहाँ पे part B T I T T I में भी जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये लिखा होगा, ये आ गया long term chargeable at the rate ten percent, तो यहाँ पे five double eight double zero आ गया। तो देखिए यहाँ पे अगर आप आएंगे पार्ट बी टी टी I, यहाँ पे लिखा है tax payable on total income, तो देखिए यहाँ पे जीरो आ गया। मतलब अगर आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain एक लाख से कम है सेक्शन 112A के अकॉर्डिंग तो आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। तो I hope अब आपको ये क्लियर हो गया होगा। ये मैंने काफी बेसिक चीजों को लेकर कवर किया है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हैं या कोई भी क्वेरीज हैं या आपको किसी भी चीज में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप इनकम टैक्स की प्लेलिस्ट भी रिफर कर सकते हैं, वहां पे काफी सारे और भी वीडियोस पड़े हुए हैं तो आप उनको देख सकते हैं। तो thanks for watching, bye and take care.